व्लादमर पुतिन रशिया को 1999 से रूल कर रहा है। वो दुनिया के सबसे पाउर्फल इंडिविज्विल्स और प्रेसिडेंट्स में से एक है। पिशले करीब 22 सालों से रूलिंग के दौरान रशिया को उसने एक authoritarian और militaristic society में develop किया है। साथिक साथ अपने नेबर दोग कंट्रीज यानि यूक्रेन और क्राइमिया को successfully invade भी किया था। उसने सीरिया और इरान के साथ अपने ties मजबूत किये हैं और जिसके साथ ही वो western world order को push back करने के लिए consistently काम कर रहा है। इस समझने के लिए कि कैसे एक व्यक्ति इतना powerful influence असेट कर सकता है हमें उस chaos और corruption को देखने history में जाना होगा जिसने रशिया को अपने चंगुल में Soviet Union की fall के बाद फसाय रखा था। नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है आदर्श और सवागत है आपका study IQ में। जब Berlin Wall को गिराया गया यानि नवंबर 1989 में तब 40-year-old Putin इस जर्मनी में एक undercover spy के रूप में Russian Security Agency KGB के लिए काम कर रहे थे। Soviet Union Dissolution और USSR से 15 नए देश अलग हो गया जिसमें Russian Federation यानि आज का Russia शामिल था। पुतिन के लिए Russia ने 2 million square miles territory को हारा था। पुतिन ने बाद में ये बताते हुए कि 10,000 co-patriate अब Russian territory में नहीं है ये भी कहा था कि ये major geopolitical disaster of the century है। नई government को nearly 45,000 businesses को बेचना पड़ रहा था जिसमें energy, mining, communication जैसे कई companies थी जैसे communist regime चलाती थी। ये एक chaos था। Russian economy एक free fall में थी और ये सारी companies कुछ गिने चुने extremely wealthy लोगों के हाथों में चली गई जिनने आज रशिया के oligarchs कहा जाता है। इन oligarchs में Alexander Lebedev, Dimitri Ribolovlev, etc. शामिल है। ये businessmen हैं जिन्होंने ही USSR के fall के बाद companies को run किया। इसी दुरान दोस्तों Russian state struggle कर रहा था। उस वक्त रशिया के पहले president Boris Yelstein wildly unpopular थे क्योंकि वो west के साथ cooperate कर रहे थे। इस मामले को और बिगारने के लिए उनकी alcoholic habit भी सामनी आई। और कई Russians को लगा कि वो एक शर्मिन्दिगी है। पावर में रहने के लिए Boris Yelstein ने oligarchs को surrender कर दिया और उन्हें political powers दे दिये। World Bank के एक report में graph दिखाता है कि Soviet Union की खतम होने के inequality बढ़ती गई और situation worst हो गई। Fall के वक्त थी दोस्तों 1991 में पुतिन ने KGB को left and kernel की post पर पहुँचा कर छोड़ दिया और since Peterburg का deputy mayor बन गए। उसने KGB में 15 साल सर्व किया था। पुतिन ने अपनी position को use करना शुरू किया और private sector में friends और arise को special treatment दिये। पुतिन ने उन्हें monopolies create करने और उनके competitor को regulate करने में मदद की और जल्द ही oligarchs के बीच वो favorite हो गये। 1991 से 1999 के बीच वो तेजी से आगे बढ़े। पर कैसे? उसने धीरे-धीरे oligarchs, corrupt politicians, crime bosses और security officials के बीच एक strong network assemble किया। Mostly, पुतिन की ही तरह सारे former KGB officers थे। इसके करन वो new Russian state में political ladder पर तेजी से उपर गया। 1999 में Boris Yelstein ने Vladimir Putin जो उस वक्त politics में एक unknown चहरा था को अपना Prime Minister appoint किया। एक fierce nationalist होने के कारण पुतिन को लगता था कि Boris Yelstein West के साथ बहुत मिल जुलकर काम कर रहे हैं और West को dominate करने दे रहे हैं। उसे डर था कि NATO यानि वो organization जिसने Soviet Union के influence को contain करने में एक major role play किया था expand हो सकती है और Russia के आसपास देशों तक fell सकती है। इसी दौर में पुतिन का goal ये हो गया कि अब Russia को एक strong state की रूप में बनाना है। ऐसा देश जो domestic मामलों में तो capable हो ही पर उसके neighboring nations पर भी more influential तरीके से impact ढाले और इस जल्द ही एक chance मिला। Post-Soviet के उस में चिचन्या में violence escalate हो रहा था। ये वो देश था जो रशिया से mid-90s में informally अलग हो चुका था और यहां के चिचन्यान warlords और terrorists रशियन territory में इंक्रोच कर रहे थे। August 1990 में एक series of bombings हुई और करीब 300 लोगों की जाने गई। ये जाने काई Russian cities में report की गई including Moscow। उस वक्त के प्राइम निस्सर पुतिन ने जल्दी इन bombings के लिए चेचन्यान separatist को blame किया। लगतार रशियन TV पर appear होकर वो कहने लगे कि रशिया को बदलना ज़रूरी है। Population जल्दी उसके support में आने लगी और उसकी approval rating before bombing जो किवल 2% थी, bombing के बाद 45% हो चुकी थी। Generalist में बाद में पता लगाया कि शायद Russian security agencies Moscow bombing के पीछे हो सकती है। Knowing that कि ऐसी bomb में पुतिन जैसे किसी strong व्यक्ती के लिए support पैदा करेंगी। पर जल्दी एक close investigation ने इस तरह की theories को नकार दिया। 1999 में ही रशिया ने popular and devastating war launch कर दिया जिसे चेचन्या war कहते हैं। चेचन्या की capital city, Grozny में estimatedly 80,000 लोग मारे गए थे। एक ही साल में रशिया चेचन्या को अपने control में वापस लेकर आया। December 1999 में Boris Jilstein ने resign कर दिया और Putin interim president बन गए। May 2000 में Putin ने चेचन्या war के बीच president की कुर्शी समभाली और अपने vision का रशिया बनाना शुरू किया। Patronage और corruption उसके rule के key components थे और उसने oligarchs को अपने rule में अपने से नीचे कर suppress कर दिया था। वो जो Putin को support कर रहे थे उन्हें reward मिल रहा था और जिन्होंने support नहीं किया उन्हें eliminate कर दिया गया। Mikhail Khodorkovsky को 14 साल की jail हुई जिसे कुछ news channels ने Putin का vendetta कहा। Mikhail एक वक्त पर Russia का सबसे अमीर व्यक्ति था पर क्रेमलिन का critic था। इस oil magnet था जिसे एतनी लंबी सजा हुई मतलब साफ था पुतिन किसी की सुनने वाला नहीं था। अब जब oligar की control में थी तो पुतिन अपने visions Russia से बाहर लेकर जा सकता था। 20 साल पहले Russia और USA के relations fair थे। पुतिन ने George W. Bush के summer home में vacation text print किया था। Bush ने यहां तक कहा था कि जब मैं इस व्यक्ति यानि पुतिन की आँखों में देखता हूँ तो मैं ऐसे pretty straightforward और trustworthy पाता हूँ लेकिन चीजें बदलने वाली थी। August 2008 में Russia ने Georgia में invasion किया। ये एक former Soviet Union का part था। वोई aggression और strength का display था। रशिया ने quickly Georgia के दो छोटे-छोटे हिस्सों को annex कर दिया। इस step के globally रशिया को criticism और condemnation का सामना करना पड़ा। Interestingly इस invasion के दौरान Putin President नहीं था। C. रशिया का constitution कहता है कि एक व्यक्ति केवल दो बार consecutively President बन सकता है। हाला कि वो total number of terms पर कुछ नहीं कहता है। तो 2008 में Putin के दो टम पूरे हो चुके थी और वो प्राइम मिनिस्टर के रोल में था। और उसको ही द्वारा पिक किया हुआ दिमित्री मेंडविदेव President बन गया। जब 2008 में Barack Obama USA के President बने तो रहने कोशिश की कि Russia से relations सुधारे जाएं। और इन मामलों में progress भी हुई। Notably, दोनों कंट्रीज के nuclear arsenal को limit करने में success मिली। Russia ने Arms Treaty अप्रूव कर दी थी। लेकिन Putin का USA को लेकर approach paranoid ही रहा। वो इस नए रिष्टे के oppose में ही रहा। वो USA के Middle East और especially 2011 में Libya में involvement को लेकर परिशान था। उसने Medvedev को publicly criticize किया कि UN Security Council में इस action को veto क्यों नहीं किया गया। 2012 में Putin ने अपनी candidacy announce की और एक huge margin के साथ presidency जीत ली। अपने third term को भी Putin ने chaos में ही शुरूर किया और इस बार उसने domestic affairs में authoritarian style और globally military style में काम करना और तेज किया। इस बार उसने information पर mastery दिखाई। आप देखें जब उसने पहली बार यानी 2000 में presidency जीती तो उसने Russian television पर tight grip बना कर रखी थी। essentially सभी news outlets state-owned propaganda machines थी। उनकी government decide करती थी कि कौन सी story air होगी और कैसे। हमेशा पुतिन को एक strong Russian leader के रूप में reflect किया जाता था। लेकिन दोस्तों 2012 के बाद पुतिन ने किवल TV ही नहीं sociological और humanitarian aspects पर भी crackdown किया। 2012 में उसने human rights और civil liberties पर crackdown शुरू किया। पुतिन ने ये clear कर दिया था कि उसके Russia में descent के लिए कोई जगे नहीं है। For instance, state television का use करके उसने pussy right नाइम के एक feminist और gay rights music group के against एक strong campaign शुरू किया। उसने foreign strategies में भी aggression दिखाना शुरू किया। उसने traditional military methods का इस्तमाल किया जैसे सीरिया में dictator Bashar al-Assad को bloody civil war लगने के लिए weapons और fighter planes भेजे। पुतिन की रजीम ने एक काम और किया कि इस रजीम ने दुनिया के सबसे strong cyber army को तयार और maintain किया। और वक्त वक्त पर west के उपर इस army से attack करते रहते हैं। इन hackers ने classified US information चुराई, politicians के email accounts hack किये और even Russian invasion के वक्त Georgia का internet भी बंद कर दिया था। इसके लवा USA presidential election में 2016 में Hillary Clinton के campaign को reportedly Russian hackers ने sabotage करने की कोशिश की थी। यूरोप में right wing candidates ने support में propaganda campaigns भी Russian hackers द्वारा चलाए गये। ऐसा report किया जाता है। इसमें Putin का क्या vision है। दोस्तों, essentially, Putin ने सबी steps से democracies में एक divide बनाना चाहता है। 2040 में Putin का drastic vision यूकरेन को attack कर सामने आया। ये भी एक former USSR country था। यूकरेन के president West को लेकर open हो रही थे। ऐसे में Putin fear था कि वो NATO को join कर देगा। इस दोरान उसके खिलाफ रशियन hackers ने यूकरेन में propaganda campaign चलाया जिससे Eastern Parts जो प्रो रशिया है प्रोटेस्ट स्पार्क हुई। पुतिन ने इस campaign के बाद disguise Russian troops भेजे और violence इरप्ट हो गया। इसके बाद Russian army अंदर गुसी। 2014 में रशिया ने क्राइमिया का एनेकसेशन किया और यूकरेन वार चलता रहा। हजारों लोगों की जाने गई। दोस्तों globally प्रोटेस्ट हुए पर पुतिन ने कभी give up नहीं किया। उसकी aggressive foreign policy neighbors को weak करती हैं और successfully Russians को उसके support में बनाये रखती हैं। इसके drawbacks भी हैं। ये सब पुतिन ने अपने लोगों की जिन्दिगी और socio-economic activities के cost पर किया है। इन सभी attacks और Ukraine invasion और Aleppo bombings में EU और USA ने strong sanctions लगाये थे। रिशियन businesses को western markets में काम करने पर ban लग रहा है। रिशियन currency नीचेगरी और economy पर impact हुआ। लेकिन दोस्तों रिशिया अब भी दुनिया में major powers में से एक है। रिशिया के पास energy और gas के huge resources available हैं। इसके साथ ही उसका influence खतम होता नजर नहीं आता है। ये सब ही पुतिन के अंडर ही पिशले 22 सालों में हुआ है। कुछ reports के मताबिक पुतिन 2036 तक रिशिया को rule कर सकता है क्योंकि रिशिया पुतिन पर highly dependent है। उसने एक leader होने की importance दिखाई है और control तरीके से काम करते हुए सब को पुतिन में एक तरह से उनकी खुद की जलक दिखी। इसके लावा recent years में constitutional changes कर पुतिन ने presidential terms वाले road block को भी amend कर दिया था। तो दोस्तो ये थी कहानी पुतिन की hegemony की। पुतिन को लेकर आपका क्या opinion है कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों को साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भायत।